Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज की इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र Bsc 3rd year में है उनके लिए मिलिट्री स्टडीज का हम थर्ड पेपर लेके आए हैं, जिसका नाम हो जाएगा युद्ध का अध्ययन। तो युद्ध का अध्ययन आपका पेपर का नाम होता है, ठीक है। अब यहाँ मिलिट्री स्टडीज के थर्ड पेपर की बात करने वाले हैं जो आपके एग्जाम 2022 में आने वाले हैं। आपसे मैं वादा करता हूं इन क्वेश्चनों को याद करके आप 85% प्लस लेके आएंगे। ये 1819 क्वेश्चन है, आप इन क्वेश्चनों को पढ़ लेना और एग्जाम से 2 दिन पहले मैं 10 क्वेश्चन दूंगा जो आपके पेपर में आते होंगे। तो सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, बिहार के किसी यूनिवर्सिटी से हैं, यूके के किसी यूनिवर्सिटी से हैं, एमपी मध्य प्रदेश की किसी यूनिवर्सिटी से हैं, आपके पेपर में ये क्वेश्चन टोटल फंसेंगे। आप कहोगे कैसे कर सकते हैं, आप कहोगे मेरी यूनिवर्सिटी कैसे, आपको अपने आप एहसास होगा कि बिल्कुल ये सर ने जो बोला है बिल्कुल 100% इंपोर्टेंट है। कैसे? आपके पास बुक होगी, नोट्स होगा, जो सीरीज मार्केट से लेके आते हो आप लोग आते हो, उनको ओपन कर लो, ठीक है, उन पे टिक लगा लो जो मैं बता रहा हूं, सच बता रहा हूं, टोटल जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूं वही। देखो सीरीज में बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूं वो इंपॉर्टेंट है, बस इतना पढ़ के चले जाना, आपको फेल करने वाला कोई नहीं है। समझ रहे हो मेरी बात को, कोई फेल करने वाला नहीं है। आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। उन्हें बता दीजिए कि Paper Hacker यूट्यूब चैनल से पढ़िए, चाहे वो हाई स्कूल में हो, इंटर में हो, बीए, Bsc, बीकॉम, कुछ भी हो, आपके लिए इंपॉर्टेंट, इससे बाहर कुछ नहीं है। देखो यहाँ क्वेश्चन बोला गया है युद्ध का, पहला क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, युद्ध का क्या अभिप्राय है, मतलब युद्ध का अभिप्राय क्या है, आपको युद्ध किसे कहते हैं ये बोला गया है। सिंपल, युद्ध किसकी परि-, युद्ध की परिभाषा आपको याद कर लेना है। यही देखो यहाँ बोला गया है युद्ध को परिभाषित कीजिए, मतलब परिभाषा क्या है, युद्ध की विशेषता क्या होती है, आपको ये पूछा गया है। अब देखो तरीका वही होगा क्वेश्चन का करने का, आपको बना बना के करना ना यार, समझ रहे हो, आप एक बार पढ़ लोगे तो बना बना के कराओ, मतलब छोड़ के नहीं आना है कोई भी क्वेश्चन कुछ भी हो जाए पेपर में, समझ रहे हो। उसके बाद में क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो युद्ध कितने प्रकार के होते हैं। अब युद्ध कितने प्रकार के होते हैं और युद्ध के विकास के बारे में आपको बताना है, युद्ध कितने प्रकार के होते हैं और युद्ध का विकास कैसे होता है वो आपको देखना है। परंपरागत युद्ध क्या होता है, देखो युद्ध के प्रकार, अब एक में इसमें एक परंपरागत युद्ध भी होता है, तो परंपरागत युद्ध क्या है, मतलब उसको क्या क्या परिभाषा बताना है, परंपरागत युद्ध होता क्या है उसकी परिभाषा बताइए, ये आपसे पूछेगा। उससे उसके बाद एक ये भी प्रकार होता है युद्ध का, शीत युद्ध क्या होता है, शीत युद्ध की परिभाषा बताओ और इसके नियमों के सिद्धांत की विवेचना कीजिए, उसके नियम क्या क्या है, मतलब शीत युद्ध यदि आप लड़ाई लड़ते हैं तो उसका नियम क्या होता है, आप ये याद करेंगे। <clears throat> एक होता है छापामार युद्ध, छापामार युद्ध मोस्ट इंपोर्टेंट है, छापामार युद्ध को आप याद करेंगे। और आप जानते हैं जो जनरल फूलर थे, ठीक है, जनरल फूलर की जो पक्षाघात युद्ध नीति थी उसकी विवेचना करनी है, मतलब पक्षाघात युद्ध नीतियां थी किसकी, फूलर की। और जब फूलर की जो जनरल फूलर था उसके पक्षघात, पक्षाघात जो युद्ध नीतियां थी उन नीतियों के बारे में आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, कूट योजना क्या होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कूट योजना क्या है, इसके अर्थ मतलब कूट योजना की परिभाषा आपको बता देना है, उसका उद्देश्य क्या होता है कूट योजना का, वो आप याद करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि महान कूट योजना का अर्थ क्या होता है, महान कूट योजना का अर्थ क्या होता है और भूकूट योजना क्या होती है, आप इनको याद करेंगे। ये शॉर्ट में आपको देखने को मिलेंगे, ये वेरी important question है, वेरी इंपोर्टेंट पर लगा देना। भयादोहन कैसे आप क्या समझते हैं, भयादोहन की परिभाषा उनकी समीक्षा कर देनी है। भयादोहन की परिभाषा मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपके एग्जाम में सौ परसेंट देखने को मिलेगा ये क्वेश्चन। सिद्ध कीजिए कि जो कह सकते हैं क्लासविट्स आधुनिक जो पूर्व योद्धा कह सकते हैं युद्धों का जनक है, आपको ये बताना है जो आधुनिक पूर्व का पूर्व युद्धों का जनक है कौन, आप कहोगे सिद्ध कीजिए कि जो काली कह सकते हैं क्लास क्लासविट्स थे वो आधुनिक पूर्व युद्धों के जनक थे, आपको ये स्पष्ट करना है। साथ ही साथ जो जो हल्फोर्ड थे, कह सकते हैं हल्फोर्ड, जॉन मैकेंडर का जो हृदय स्थल सिद्धांत के बारे में आपको देखना है, तो हृदय स्थल सिद्धांत मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको याद करेंगे। जनरल सतंजू थे, उनके सैन्य विचारों के बारे में और उनके स्त्रंजीव के विचारों के बारे में आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अप्रत्यक्ष युद्ध नीति क्या होती है, आप इसको याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। समरतंत्र का अर्थ क्या होता है, समरतंत्र की परिभाषा आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। <clears throat> देखो युद्ध कलाओं से आप क्या तात्पर्य है, मतलब कि युद्ध कला की परिभाषा क्या होती है, आप ये याद करेंगे। युद्ध कला की परिभाषा क्या है, युद्ध कला के महत्व क्या होते हैं, आप ये याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है युद्ध कला की परिभाषा और युद्ध कला के महत्व क्या है। साथ ही साथ आप ये देखेंगे कि आधुनिक जो युद्ध कला थी उनकी प्रमुख विशेषताएं क्या क्या थी, मतलब आधुनिक युद्ध कला है उसकी प्रमुख विशेषताएं क्या क्या है, उन विशेषताओं को चार से पांच याद कर लेना, ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे कि युद्ध की परिभाषा मैंने ऊपर बता चुका हूं, तो इसको याद करने की जरूरत नहीं है। युद्ध के कारण क्या होते हैं, तो कारण तो आप जानते हैं, विशेषता महत्व उनकी, तो कारणों को याद कर लेना। युद्ध होने का कारण क्या होता है वो आप याद करेंगे। मनोवैज्ञानिक युद्ध क्या होता है, ये आपके लिए important question है। आधुनिक युद्ध और अर्थव्यवस्था से आप क्या समझते हैं, यहां बोला गया है जो आधुनिक युद्ध होता है, आधुनिक युद्ध तथा अर्थव्यवस्था से आप क्या समझते हैं, इनमें आपको संबंध बता देना है। उसके बाद में नाभिक युद्ध मोस्ट इंपोर्टेंट है, नाभिकीय जो युद्ध होता है, ठीक है, इसको आप याद करना है। शीत युद्ध की परिभाषा मैं ऊपर बता चुका हूं, तो यहां पढ़ने की जरूरत नहीं है। इस क्वेश्चन को देखो, सीमित युद्ध के पहलू के बारे में याद कर लेना है, जो सीमित युद्ध के पहलू है उनके बारे में याद कर लेना है। युद्ध स्तर और युद्ध चक्र क्या होता है, युद्ध स्तर और युद्ध चक्र क्या होता है, इसके बारे में आप याद करेंगे। और देखो तड़ित युद्ध, <clears throat> जो तड़ित युद्ध है उसका इस कह सकते हैं समरतंत्र क्या होता है, आप वो देखेंगे। तड़ित युद्ध का समरतंत्र के बारे में याद करेंगे। और राजनीतिक युद्ध से आप क्या कहते हैं, राजनीतिक युद्ध मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप याद रखना। राजनीतिक जो राजनीतिक होता है, राजनयिक को राजनीतिक युद्ध भी बोलते हैं, राजनयिक भी बोल सकते हैं, राजनीतिक युद्ध बोल सकते हैं, ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आता है नेक्स्ट क्वेश्चन होता है परमाणु युद्ध से जो प्रभाव क्या होता है, मतलब परमाणु युद्ध के प्रभाव के बारे में आपको देखना है कि परमाणु जो युद्ध होता है, एटमिक युद्ध कह सकते हैं उसको, इसका इफेक्ट क्या पहुंचता है, परमाणु युद्ध यदि परमाणु बम किसी पे छोड़ दिया जाए दूसरे देश पे तो क्या इफेक्ट पहुंचेगा, उसके प्रभाव क्या होते हैं वो देखेंगे। और देखो सीमित युद्ध पर टिप्पणी मैं ऊपर बता चुका हूँ, ये देखो ये वाला पहलू के बारे में यही है। देखो यहाँ कह रहा है युद्ध और राजनीति, यहाँ बोला गया से आप क्या समझते हैं, देखो युद्ध और राजनीति से आप क्या संबंध है आपको वो देखना है। और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिसे कहते हैं नाकेबंदी के बारे में आपको याद कर लेना। तो ये थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन, इसके अलावा आपको कुछ और नहीं पढ़ना है। मैं आपसे वादा करता हूं कि इनको क्वेश्चनों को याद करके आप 85% प्लस यहाँ से लेके आएंगे और आपसे कोई फेल करने वाला यहाँ कोई फायदा नहीं है। आप ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिए। Thank you for watching this video, bye bye दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Bye bye.